Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Melbourne Stars versus Sydney Sixers BBL match जो कि खेला जाएगा मेलबर्न Cricket ग्राउंड में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से चेंजेस हो सकते हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग कौन से प्लेयर विन करा सकते हैं, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। बात करें वेन्यू की, सो मेलबर्न Cricket ग्राउंड में ये मैच होने वाला है। आपको यहाँ पर एवरेज जो स्कोर है वो 158 का रहता है और हाईएस्ट जो है वो मेलबर्न स्टार ने यहाँ पर 219 रन बनाया हुआ है। सो एक अच्छा बैटिंग विकेट यहाँ पर माना जाएगा। सो आप 160-70 वाला मैच जो है उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि दोनों टीम जो है उनमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बैटिंग लाइनअप काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और दोनों जो है वो फेवरेट्स हैं टूर्नामेंट में। सो यहाँ पर 160-70 वाला मैच हमें देखने को मिलना चाहिए। बात करें Melbourne Stars की, सो यहाँ पर कोई खास चेंज होते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। सो मोस्ट प्रोबेबली टीम जो है सेम लाइनअप के साथ जा सकती है। और बात करें Sydney Sixers की, अगेन यहाँ पर भी कोई खास चेंज होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। सो ये सेम जो लाइनअप है वो टीम जा सकती है उसके अकॉर्डिंग। बात करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड की, सो यहाँ पर 17 मैच टोटल हुए हैं। सिडनी सिक्सर्स ने जो है 10 जीते हैं और Melbourne Stars ने 7 जीते हैं। दोनों टीम का इस सीज़न के भी एक मुकाबला हो चुका है आपस में और वो Sydney Sixers ने एक सौ बावन रन से जीत लिया था। और उस मैच में लेकिन मेलबर्न के स्टार खिलाड़ी नहीं थे, उस मैच में मार्कस स्टोइनिस नहीं खेले थे, कुर्टन आइल नहीं थे, आंद्रे रसल नहीं थे, लेकिन फिर भी एक सौ बावन रन से जो है वो मैच आसानी से जीत गए थे। बात करते हैं टॉप रन स्कोरर की, सो यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल ने 573 रन बनाए हैं जो कि टॉप स्कोरर हैं। उसके बाद हेनरी के हैं 374, स्टोइनिस है 280 और टॉप विकेट टेकर में आता है बेन ड्वाशियस का है 17 विकेट, ओकीफ के हैं यहाँ पर 13 और शॉन अबॉट के हैं 13, ओकीफ के 15 है और यहाँ पर शॉन अबॉट के 13 विकेट। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो मार्कस स्टोइनिस ने 147 not out बनाए हुए हैं अगेंस्ट this opponent. सो और यहाँ पर डैनियल ह्यूज ने भी लास्ट ईयर 96 रन की पारी खेली थी, जिनको कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है, सो ध्यान रखना ह्यूज का भी। मैक्सवेल ने 84 रन की पारी खेली हुई है। आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है Fantasy Fortune के नाम से है। लिंक डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़ना, सर्च करके ना जुड़ना। फेक चैनल बहुत है हमारे नाम के और कोई Fantasy Fortune के नाम से आपसे पैसे मांगे या प्राइम टीम दे, सो बिल्कुल नहीं देने की ज़रूरत नहीं है। मैं किससे कोई पैसा नहीं ले रहा, सो कोई हमारे नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल देने की ज़रूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। बात करते हैं मार्कस स्टोइनिस की। मार्कस स्टोइनिस कल के मैच में एक अच्छी चॉइस बन सकती है आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की। अब एक बड़ी इनिंग जो है मुझे लगता है मार्कस स्टोइनिस इस या एक दो मैच के अंदर एक बड़ी इनिंग जो है वो खेल सकते हैं और इनका रिकॉर्ड जो है सिडनी के अगेंस्ट अच्छा है, सो ध्यान रखना। मार्कस स्टोइनिस एक अच्छी पिक रहेगी स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की। जो क्लार्क की बात करें, जो क्लार्क ऐसा खिलाड़ी है जो आपको मेगा ग्रैंड लीग तक विन करा सकता है, क्योंकि इसके ऊपर कोई ध्यान नहीं देगा। लेकिन अगर आप देखो कि विकेट कीपिंग कर रहा है प्लस ओपनर है और जो क्लार्क बहुत अच्छा अटैकिंग बैट्समैन है, इसमें वो पोटेंशियल है कि 60 70 80 रन बना के आपको दे सकता है। सो जिस मैच में भी ये चल गया और आपको पॉइंट्स दे गया और आपने कैप्टन बनाया हुआ, सो आपको अच्छे से बड़ी से बड़ी ग्रैंड लीग भी विन करा सकता है। सो अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं सो आप ग्रैंड लीग में क्लार्क को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। निक लार्किन अच्छा खिलाड़ी है, दिक्कत बस ये रहती है कि अगर स्टोइनिस और क्लार्क जिस मैच में भी टिक गए उस मैच में फिर मैक्सवेल, कार्टराइट और रसल का प्रमोशन होता जाएगा। अगर आपको लगता है कि इस मैच में जैसे ओपनिंग जो स्टैंड है अभी तक बहुत अच्छी नहीं रही है स्टार्स की, सो अगर ऐसा ही होता है तो निक लार्किन जो है वन डाउन आने चाहिए। प्लेयर अच्छा है, एक इनिंग ऑलरेडी अच्छी खेल चुके हैं इस सीजन में, सो चाहो तो ट्राई कर सकते हैं। ग्लेन मैक्सवेल इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं टीम के और यहाँ पर हाईएस्ट स्कोरर भी हैं अगेंस्ट सिडनी, सो एक अच्छी पिक रहेगी। इस मैच में हो सकता है ज़्यादा बॉलिंग ना करें क्योंकि सामने राइटी बैट्समैन काफ़ी ज़्यादा हैं, लेफ्टी बैट्समैन सिर्फ ह्यूज हैं, अगर वो खेलते हैं तो फिर वहाँ पर बॉलिंग कर सकते हैं उनके आगे, बट ज़्यादा से ज़्यादा एक दो ओवर देख रहा हूँ, चार ओवर का स्पेल मैं इनसे इस मैच में शायद नहीं देख रहा हूँ, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो कर लेंगे। और लेकिन इस क्योंकि राइटी बैट्समैन काफ़ी ज़्यादा हैं सो हो सकता है एज अ बैट्समैन या एक से दो ओवर ही आप इनसे बॉलिंग की उम्मीद कर सकते हैं। आंद्रे रसल इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग करेंगे इनके लिए और बॉलिंग कर रहे हैं और प्लस आपके लिए हिटिंग करके देते हैं, सो एक अच्छी पिक रहेगी स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की। Hilton Cartwright not a bad choice, again ये फिनिशर हैं इनके और ये बैटिंग अच्छी करते हैं, सो चाहो तो ट्राई कर सकते हैं। ब्रू वेबस्टर का ज़्यादा कुछ रोल अभी तक रहा नहीं है, सो ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूंगा। कुर्टनाइल टीम के सीनियर मोस्ट खिलाड़ी हैं बॉलिंग सेक्शन में, सो यहाँ पर एक अच्छी पिक है और ये जब चलते हैं दो से चार विकेट निकालते हैं, प्लस बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, सो एक अच्छी पिक आपके लिए स्मॉल लीग में रहेगी। जाम्पा इंपॉर्टेंट रहेंगे, टीम के बेस्ट बॉलर हैं, लास्ट मैच में भी लास्ट ओवर कर गए थे, सो एक अच्छा खिलाड़ी है जाम्पा और जो विकेट्स निकालता है, सो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। काइस अहमद दोनों मैच में जो खेले हैं दोनों मैच में अच्छी बॉलिंग करी है, अगेन ये ट्रम्प कार्ड पिक आपके लिए साबित हो सकते हैं इस मैच में भी। ब्रोडी काउच एंड के ओवर्स डाल सकते हैं, डेथ बॉलिंग नया बॉलर है लेकिन विकेट्स निकाल रहा है और एंड में ओवर डाल सकते हैं, सो यहाँ पर उस हिसाब से इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, एक अलग पिक आपके लिए बन सकती है, स्पेशली अगर पहले मेलबर्न की बॉलिंग आती है तो। डेथ बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर रसल है और यहाँ पर काउच और नेथन कोल्टनाइल में से इंपॉर्टेंट खिलाड़ी की बात करें so Stoinis, Maxwell, Andre Russell, Zampa और नेथन कोल्टनाइल, इन प्लेयर्स को कवर कर लेते हो, सो काफ़ी हद तक जो है आपकी टीम जो है कवर हो जाएगी मेलबर्न की तरफ से। बात करें सिडनी सिक्सर्स की, सो जॉश फिलिपी जो मैच खेला था अगेंस्ट, अच्छी इनिंग खेली थी अगेंस्ट जो इन्होंने मेलबर्न स्टार के अगेंस्ट खेला था, सो एक अच्छी पिक आपके लिए बन सकती है क्योंकि ओपोनेंट के खिलाफ रन बना के आए हैं, सो हाई ऑन कॉन्फिडेंट होंगे, प्लस आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट दे सकते हैं, तो स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। जेम्स विंस ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देंगे क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी बड़े नाम हैं दोनों टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन के, सो आप इन्हें ग्रैंड लीग का कैप्टन वाइस कैप्टन ज़रूर बना सकते हो। प्लेयर अच्छा है और जब चलते हैं तो बड़ी इनिंग खेलते हैं जेम्स विंस, तो आप उन्हें captain vice captain small league में तो नहीं लेकिन ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। मोजेस हेनरिके की बात करें अगेन इन्होंने भी काफ़ी अच्छी इनिंग खेली थी Melbourne Stars के अगेंस्ट और इस सीज़न काफ़ी अच्छे टच में नजर आ रहे हैं, बॉलिंग नहीं कर रहे हैं लेकिन अच्छे टच में ज़रूर नजर आ रहे हैं, सो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। डैनियल ह्यूज, हाँ सिलेक्शन बहुत कम है, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि इन्होंने स्टार्स के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा है इनका, सो अगर आप इन्हें लेना चाहते हैं सो बिल्कुल ले सकते हैं। डैनियल क्रिश्चियन बहुत बढ़िया पिक रही, रहेगी। देखो डैनियल क्रिश्चियन अभी तक इतने सालों से खेल रहे हैं और सिडनी सिक्सर्स की जान रहे हैं, मतलब जब भी जिस भी टीम में खेले हैं Bbl में यहाँ पर बड़ा अच्छा करते हैं। तो यहाँ पर देखो ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन करते हैं, लेकिन अभी इनका स्टार्ट इतना अच्छा नहीं हुआ है, उसके चलते आप देखोगे इनका सिलेक्शन कुछ आठ परसेंट है और ये बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग तीनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। सो अगर आप ऐसे खिलाड़ी को ग्रैंड लीग बनाते हो, में कैप्टन बनाते हो और ये चल गया सो आपके वारे न्यारे कर सकता है, क्योंकि इसमें पोटेंशियल पूरी पूरी है। ये हमेशा अगर आप कोई से भी साल का Big bash उठा के देखोगे, Daniel Christian captain vice captain की फेवरेट चॉइस रहा करती थी। अब क्योंकि दो तीन मैच में रन नहीं हुए हैं सो लोग आपको पता है कि एकदम से कोई अच्छा करता है तो सब उसे ले लेते हैं और अगर कोई अच्छा नहीं करता तो कोई भी नहीं लेता। सो ये चीज़ है, अगर डैनियल क्रिश्चियन ऐसा खिलाड़ी है जो अच्छा कर सकता है किसी भी मैच में और काफ़ी पॉइंट्स दे सकता है, सो ध्यान रखना। जॉर्डन सिल्क बहुत बढ़िया फील्डर है, प्लस आपको मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करके आ, दिखते हैं, सो थर्ड या फोर्थ डाउन तक आपको देखने को मिलेंगे। खिलाड़ी बहुत अच्छा है, बट दिक्कत यह है कि इनकी बैटिंग कम आती है, लेकिन प्लेयर में टैलेंट बहुत है, जब भी ज़रूरत पड़ेगी, मतलब किसी भी मैच में सिडनी के अगर जल्दी विकेट गिर गए तो जॉर्डन सिल्क आके रन्स बना सकते हैं। टॉम कुरन अच्छी फॉर्म में है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से, सो एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेंगे। शॉन अबॉट जो है ट्रम्प कार्ड पिक का काम करके देंगे, पोटेंशियल है। इवन जब आपस में खेले थे तो तीन विकेट इन्होंने भी लिए थे। सो शॉन अबॉट जो है वो हाईएस्ट विकेट टेकर में आ रहे हैं टॉप थ्री में, सो आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी Sean Abbott, captain vice captain grand league में ट्राई कर सकते हो। हेडन कर प्लेयर ठीक है, एट क्राइट में मिल रहे हैं, सो आपका क्राइट सेवर का काम कर सकते हैं, लेकिन इनसे एक से दो ओवर ही कराए जाते हैं, उसमें भी कभी कभी ये विकेट ले जाते हैं। So not a bad pick अगर आप एट क्राइट में कोई प्लेयर ढूंढ रहे हो, सो हेडन कर को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि क्राइट की काफ़ी प्रॉब्लम है। क्रिस जॉर्डन अगर पहले बॉलिंग आती है इस मैच में सिक्सर्स की, सो क्रिस जॉर्डन अच्छा कर सकते हैं। अभी तक शांत है, लेकिन इस मैच में एक दो विकेट की उम्मीद मैं इनसे कर रहा हूं। सो अगर पहले बॉलिंग आती है तो जॉर्डन अच्छा कर सकते हैं। ओकीफ की बात करें, विकेट्स मोस्टली मैच में एक से दो विकेट ले ही जाते हैं और अच्छा स्पिनर है, इनके अगेंस्ट चार विकेट निकाले थे जब स्टार्स के अगेंस्ट खेले थे। सो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, चाहो तो ट्राई कर सकते हो। बस कभी कभी इनके साथ ये होता है क्योंकि इनकी बॉल इतनी टर्न नहीं होती और विकेट टू विकेट बॉल करते हैं, ऐसे में कभी कभी बैट्समैन जो है ना वो चार ओवर में बीस रन दे निकाल देते हैं कि चल आसानी से निकाल दो, और कभी कभी विकेटलेस चले जाते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है। डेथ बॉलिंग की बात करें तो टॉम कुरन है और क्रिस जॉर्डन है। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी की बात करें तो यहाँ पर हैं फिलिपी हैं, विंस हैं, हेनरी के हैं, टॉम कुरन, ओकीफ और शॉन अबॉट इनके इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। Small league captain vice captain की बात करें तो यहाँ पर मैक्सवेल है, स्टोइनिस है, रसल है, एनरिके है, फिलिपी है, काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको इस मैच में मिलते हैं small league captain vice captain के। ग्रैंड लीग में शॉन अबॉट, जेम्स विंस और डैनियल क्रिश्चियन में से आप किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं।
चले चलते हैं टीम की तरफ। सो इस मैच में क्रेडिट की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाली है, सो इस चीज़ का ध्यान रखना। एक हाई क्रेडिट वाला प्लेयर एक ना एक तो ड्रॉप करना ही पड़ेगा, सो इस चीज़ का ध्यान रखना है। सो सो ग्रैंड लीग ज़्यादा खेलना, स्मॉल लीग थोड़ा सा देख कर खेलना है। यहाँ पर बात करें विकेट कीपिंग सेक्शन में, सब फिलिपी है और क्लार्क है, दोनों ओपन करते हैं। मैं दोनों के साथ जा रहा हूँ। इवन दो क्लार्क अगर आप चाहो तो इनकी जगह कोई और भी ले सकते हो, क्योंकि ये विकेट कीपिंग करके दे रहे हैं और ओपन करते हैं, तो आपकी एक अच्छी पोटेंशियल खिलाड़ी है और अच्छा मैच विनर है। सो मैं दोनों के साथ यहाँ पर जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन में स्टॉइनिस और विंस दोनों ही मेरे पास होंगे और दोनों ही अच्छी चॉइस रहेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन भी स्टॉइनिस तो स्मॉल लीग में भी, ग्रैंड लीग में विंस को ट्राई कर सकते हो। अब एक जो ऑप्शन है लार्किन है, सिल्क है, ह्यूस है, वेबस्टर है, इनमें से ले सकते हो। सो यहाँ पर लार्किन या ह्यूस में से किसी एक को ट्राई कर सकते हैं। अभी के लिए चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। सो यहाँ पर अब देखो क्रेडिट की काफ़ी प्रॉब्लम आएगी। डैनियल क्रिश्चियन का सिलेक्शन सिर्फ नौ परसेंट है, सो चाहो तो ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एनरिके के साथ गया हूँ क्योंकि बहुत अच्छी फॉर्म में नज़र आ रहे हैं, हर मैच में रन कर रहे हैं। सो यहाँ पर एनरिके के साथ गया हूँ। अब यहाँ पर आ जाती है मैक्सवेल और रसल। यहाँ पर किसी एक को आपको पिक करना होगा, उसके लिए हम बाद में आएंगे। यहाँ पर आ, कर हैं जिनको अगर आप क्रेडिट सेवर की तरह लेना चाहते हो तो बिल्कुल ले सकते हो। पॉइंट्स दिए हैं इन्होंने इस सीज़न में, ऐसा नहीं है पॉइंट्स नहीं दिए, तो चाहो तो ले सकते हो। कार्टराइट भी अच्छे खिलाड़ी हैं, नाइन क्रेडिट में मिल रहे हैं, सो क्रेडिट थोड़ा हाई है लेकिन प्लेयर ठीक है। डैनियल क्रिश्चियन का सिलेक्शन बहुत कम है, सो ज़रूर ट्राई कर लेना है। बॉलिंग सेक्शन में आते हैं। यहाँ पर मैं शॉन अबोट को अपनी टीम में लूँगा, यहाँ पर मैं जाम्पा को अपनी टीम में लूँगा। सो ये दो खिलाड़ी मेरे पास होने वाले हैं। यहाँ पर एक खिलाड़ी टॉम कुरन और यहाँ पर जॉर्डन में से किसी एक को। सो यहाँ पर अभी के लिए मैंने टॉम कुरन को लिया, लेकिन अगर पहले टीम की बॉलिंग आती है उस केस में हम हम जो है जॉर्डन के साथ भी जा सकते हैं। अभी यहाँ पर तीन खिलाड़ी बचे हैं, उनमें से एक हमने लेना है लार्किन और यहाँ पर डैनियल ह्यूस में से। सो अभी के लिए हमने लार्किन को लिया है। यहाँ पर डैनियल ह्यूस भी अच्छी चॉइस है, अगर पहले बैटिंग आती है तो उनको भी ट्राई कर सकते हैं। अब देखो दो प्लेयर बच रहे हैं हमारे पास, तो यहाँ पर अगर हम मैक्सवेल को ले लेते हैं तो रसल नहीं ले पाएंगे, रसल को ले लेंगे तो मैक्सवेल नहीं ले पाएंगे। सो ये एक बड़ा डिसीजन है जो जीत और हार डिसाइड कर सकता है। आप अगर मैक्सवेल को लेना चाहते हैं तो फिर आप यहाँ पर अबोट को, यहाँ पर जाम्पा को, इन सबको ड्रॉप करके फिर आपको यहाँ पर उस केस में भी आपको एक एट पॉइंट का खिलाड़ी चाहिए होगा, सो वो देखना होगा। लेकिन मैंने अभी के लिए बड़ा रिस्क लेते हुए मैक्सवेल को ड्रॉप किया है, कंसिडरिंग कि शायद हो सकता है ओवर ज़्यादा ना करें और मिडिल ऑर्डर में और अगर बीस तीस रन बनाकर भी आउट हो जाएं तो शायद इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी, उससे क्रेडिट मिल जाएगा हमें। तो यहाँ पर जो है मैं अबॉट यहाँ पर जाम्पा के साथ जा रहा हूँ। कुर्टनाइल अभी भी लेना चाहता था लेकिन कुर्टनाइल के लिए क्रेडिट नहीं बच रहे हैं, तो यहाँ पर मैंने अभी के लिए काइस अहमद को लिया है। जॉर्डन भी अच्छी पिक है, अगर सिक्सर्स पहले बॉलिंग करती है तो यहाँ पर काइस अहमद की जगह जॉर्डन को अपनी टीम में ले लूँगा। लेकिन अभी के लिए ये टीम बन रही है, बड़ा रिस्क है इसमें मैक्सवेल का। आप सीधा सीधा क्या कर सकते हो, रसल की जगह मैक्सवेल को ले सकते हो और उस केस में आप यहाँ पर काइस अहमद की जगह नेथर कुल्टरनाइल को भी ले सकते हैं। ऐसा कुछ इस हिसाब से हमारी टीम बन रही है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो मेरे जो कैप्टन होंगे इस मैच में अभी के लिए वो है मार्कस स्टोइनिस और वाइस कैप्टन जो है मैं रसल के साथ जा रहा हूँ। अगर टीम पहले बैटिंग करती है स्टार्स की सो यहाँ पर रसल को कैप्टन और मार्कस स्टोइनिस को वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। यहाँ पर हेनरी के काफ़ी अच्छी चॉइस है, मैक्सवेल को ले रहे हो सो वो बहुत अच्छी चॉइस है, फिलिपी हैं। सो ये कुछ ऑप्शंस हैं जिनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं स्मॉल लीग में। और ग्रैंड लीग में आप अबोट के साथ जा सकते हैं, अबोट काफ़ी अच्छे हैं, जेम्स विंस, इवन क्लार्क भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे। बात करते हैं IGamio की, यहाँ पर ज़ीरो परसेंट के सबसे ज़ीरो कमीशन वाले सबसे अच्छे कॉन्टेस्ट मिल रहे हैं। सो साढ़े पाँच सौ लगा के सीधा ग्यारह सौ रुपये आप विन कर सकते हो। सो ज़रूर खेलना, लिंक डिस्क्रिप्शन में उसके थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं। आ, बात करें यहाँ की टीम की, सो यहाँ पर सेम क्रेडिट है, सो सेम टीम में अभी के लिए यहाँ पर भी जा रहा हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन में उसके थ्रू आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपके हिसाब से कौन से बड़े खिलाड़ी को ड्रॉप करना पड़ेगा, क्योंकि रसल और मैक्सवेल ही हैं। इवन अगर हम सपोज एनरिके को ड्रॉप करते हैं तो भी इतनी क्रेडिट की दिक्कत आएगी, तब भी हमें या तो फिर विंस, स्टोइनिस और फिलिपी में से किसी दो को ड्रॉप करना होगा या मैक्सवेल या रसल में से ड्रॉप करना होगा, तभी यहाँ पर टीम बन पाएगी। आप किसको ड्रॉप करने को सजेस्ट करते हो कमेंट करके ज़रूर बताना। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाओ Fantasy Fortune के साथ, लिंक डिस्क्रिप्शन में। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.